दोस्तो आज हम लोग एक अलंकार और करते हैं दोस्तो आज हम लोग करेंगे सारे गः और वापस सा पे आ जाएंगे मतलब जहां हम लोग उने शुरू किया था वही वापस आएंगे जंब करते गे बीच वाले स्वरों को नहीं लेंगे और दोस्तो एक खास बात मैं इसमें बता दूँ इसमें खासियत यह है कि आप सभी स्वरों को समझ पाएंगे जब आप उसमें रुकेंगे तो आप सभी स्वरों को समझ पाएंगे और इस अलंकार में सभी स्वरों पर आपको रुकना ही पड़ेगा और दोस्तो दो स्वर उपर के भी लगेंगे और दो स्वर नीचे के भी लगेंगे तो आएए इसको देखते हैं हम लोग किस प्रकार से करें हमिंग सारे गासा रे गामा डे गाम मापाग Matter मा पधा मा पधनी पा धनी साधा नी सारे नी सारे गसा और जब वापस रोटेंगे तो कैसा होगा सानी धसा नी धपनी धपा मा धा पा मगपा मा गरे मा गरे सागा रे सानी रे सानी धसा दोस्तों आप लोग को समझ में आया सारे गसा जहां से हमने स्टार्ट किया था डायेक्ट हमने लाश्ट नोट के बाद हम वहीं पर बापस जम करकर चलेंगे तो अब अगर इसे थोरी स्पीड में करेंगे स्पीड में तो कैसा लगेगा आप इससे सुनें हमीं इस अलंकर में क्या हुआ दोस्तों आप हर एक स्वर पर रुक रहे हैं सभी स्वरों पर और पहले आप इसे धीरे धीरे ही करें जैसा हमने फर्स टाइम में करके दिखाया है पहले आप वैसे ही करें और उसको समझें उसके बार फिर थोड़ी थोड़ी करकर आप इस पीड रहाने की कोशिश करें और जब करें आप तो इसे सुने जरूर मैं आपको विश्वास दिलाता हूं आपको इससे बहुत ज्यादा फाइदा होने जा रहा है आप करकर देखें तो दोस्तों कैसा लगा मेरा यह वीडियो कमेंट्स आप जरूर करें मैं आपके कमेंट्स का इ